नमस्कार, आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा चैनल Khabrain Abhi Tak. ये है BIG SHOW का स्पेशल एडिशन। स्पेशल इसलिए क्योंकि आज इस शो में बहुत ही खास मेहमान हमारे साथ हैं, Haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर साहब। बहुत बहुत स्वागत है BIG SHOW में आपका। सबसे पहले हम स्वागत के साथ साथ आपसे ये जानना चाहेंगे कि इस वक्त जो हालात पूरी दुनिया में चल रहे हैं, तो Haryana के हालात को लेकर क्या अपडेट है सर, आज की तारीख की अगर हम बात करें?
धन्यवाद मुकेश जी। आ, मुकेश जी, देखिए जैसे आपने कहा कि पूरी दुनिया में जो हालात हैं अब उससे चिंता सब देशों में सब लोगों की बनी है। भारतवर्ष में भी काफ़ी बड़ी संख्या में पॉजिटिव केस आए हैं और कुछ प्रांतों की स्थिति काफ़ी चिंताजनक बनी हुई है। थोड़ा संतोष इस बात का है कि Haryana में हमने कुछ अपने प्रयत्नों से और कुछ इस प्रकार से व्यवस्थाएं करके चीज़ों को कंट्रोल किया हुआ है। यहाँ हमारे अभी तक पिछले 4 मार्च से लेकर इस समय तक कुल मिलाकर 255 केस पॉजिटिव अभी आए हैं और जिसमें से लगभग 145 से ज़्यादा केस ठीक हो चुके हैं, रिकवर हो चुके हैं। और जहाँ तक डेथ्स हुई हैं, केवल 2 डेथ्स हुई हैं, 2 आदमी डिजीज़ हुए हैं। इसलिए हमारी जो सब दृष्टि से कहा जाए तो अभी स्थिति कंपैरेटिवली ठीक है।
जी, जब हम देखते हैं अमेरिका की तरफ, इटली की तरफ, स्पेन की तरफ, ईरान की तरफ, तो ये जो महामारी है लगातार जो बड़ी-बड़ी शक्तियां हैं उन्होंने हाथ खड़े कर दिए हैं, क्योंकि समझ में नहीं आ रहा ये हो क्या रहा है। और जो केसेस हैं इनमें एक जो नई चीज़ आ गई कि पहले सिम्टम्स आते थे, अब सिम्टम्स भी नहीं आते। कुछ किट्स हमने मंगवाई, राजस्थान की मैं बात कर रहा हूँ, जो आईसीएमआर ने वहाँ पर भेजी, वो किट्स 95% जो रिजल्ट हैं वो गलत बता रही हैं, उनको रोकने का फैसला ले लिया है। तो एक समस्या पहले थी, एक समस्या फिर और आ गई, और अधिकतर जो ये किट्स आई हैं ये चाइना से ही आ रही हैं। क्या कहेंगे आप?
आ, देखिए, मेरी अभी आ, बात हुई है हमारे अधिकारियों से। उन्होंने पहली बात तो ये एक्सप्लेन किया है कि ये जो रैपिड टेस्ट किट्स हैं इनके ऊपर हम बहुत भरोसा इसलिए नहीं कर सकते कि एक प्रकार का इंडिकेटिव टेस्ट है, ये ये कंप्लीट टेस्ट नहीं है।
जी।
5 दिन का समय ऐसा होता है बीच में जिसके अंदर इस टेस्ट को सफलता नहीं मिलती है, तो इसलिए उस सारे विषय को लेकर के ये सारा राजस्थान में जो विषय ध्यान में आया है, आईसीएमआर को ये दोबारा से रेफर किया गया है और कल तक आईसीएमआर हमको बताने वाला है कि इस टेस्ट के ऊपर कितना भरोसा करना है या किस प्रकार के लोगों का ये टेस्ट चाहिए, जो पॉजिटिव सिम्टम्स वाले हैं उनके ऊपर करना या एक जनरल रैंडम टेस्ट कुछ करने के लिए इसका उपयोग करना है। तो इसकी जानकारी कल तक हमको मिलेगी, लेकिन हम कोई रिस्क लेने वाले नहीं है। अगर इस टेस्ट के कारण से कुछ लाभ होता होगा और इसके रिजल्ट्स ठीक होंगे तो उसको लागू रखेंगे, और नहीं तो जो जनरल टेस्ट पहले से चल रहे हैं उसी को लागू रखेंगे।
जी, भारत में जो रैंडम टेस्ट शुरू हुए ये इसकी शुरुआत हुई कि जिन लोगों की विदेश से हिस्ट्री थी, जो लोग विदेश से यहाँ पर आए थे, उसके बाद जो जमातियों वाला इशू हुआ निजामुद्दीन दिल्ली में, तो हम जमातियों के टेस्ट करने लगे। तो अगला जो हमारा कदम है वो क्या होगा? क्योंकि अभी महाराष्ट्र से एक बुरी खबर आ रही है कि 50 पत्रकार ही कोविड 19 के पॉजिटिव निकले, और इस तरीके से हम अब कौन सा टारगेट एरिया होगा जहां पे हम इन टेस्ट की संख्या बढ़ाएंगे?
अभी जो जो जोन है, जिसको कहना चाहिए कि जहां से कोई पॉजिटिव केस आए हैं, कंटेनमेंट एरिया जिसको कह रहे हैं, तो ऐसे कंटेनमेंट एरिया में वहाँ का जो टारगेट है, सबसे पहले वहाँ के लोगों की स्क्रीनिंग की जाएगी और उस स्क्रीनिंग में जो जो लोग थोड़ा बहुत लक्षण होंगे उन सबके टेस्ट किए जाएंगे। और इसके बाद हम जनरल सारे पूरे आबादी का और स्क्रीनिंग करने वाले हैं।
जी।
उस स्क्रीनिंग के माध्यम से फिर यदि थोड़ा बहुत भी कहीं शंका होती है, किसी में लक्षण मिलते हैं, तो उनके सबके टेस्ट किए जाएंगे।
क्योंकि ये जो आपदा आई है अचानक आई है, और आपदा अक्सर अचानक ही आती है, तो अभी अगर हम हिंदुस्तान की बात करें और Haryana की बात करें तो एक मिलियन लोगों पर, दस लाख लोगों पर तकरीबन कितने टेस्ट हम कर पा रहे हैं आज की तारीख में?
देखिए, आज की तारीख में हमारे लगभग 500 के आसपास ये टेस्ट हमारे पर मिलियन हो रहे हैं और जो हमारी नेशनल एवरेज है वो 300 के आसपास है, इसलिए उससे संख्या तो हमारी ज़्यादा है।
जी।
फिर भी देखा जाए तो बहुत देश तो इससे बहुत बड़ी संख्या में कर रहे हैं, इसलिए 500 संख्या भी अभी कम है। ये धीरे धीरे जैसे टेस्ट का टारगेट हमारा बढ़ेगा तो हम इसको और ज़्यादा संख्या पर लेकर के जाएंगे। अभी लगभग 500 के आसपास हो रहे हैं।
जी, ये कोविड 19 से लड़ने के लिए तैयारियां क्या की हैं, कितने हमारे यहाँ पर कोविड सेंटर्स बनाए गए हैं और क्या प्रक्रिया क्या रहती है, जो दर्शक इसके बारे में नहीं जानते, हम आपसे जानना चाहेंगे।
देखिए, इसके लिए पूर्व तैयारी में चूँकि एकदम अनसर्टेनिटी है, अनिश्चितता है, कल को मालूम नहीं कितने पेशेंट्स आ जाएं और कितने उसमें पॉजिटिव निकलते हैं, लेकिन उसकी तैयारी पूर्व में करनी पड़ती है। हमने उसके लिए जितने भी हॉस्पिटल्स हैं, दस हॉस्पिटल हमारे कोविड स्पेशल हैं कि इन केसेस को वहाँ रखा जाए। इसी प्रकार उनके लिए आइसोलेशन वार्ड्स, इनकी संख्या भी ऐसी है, लगभग छः हज़ार बेड्स हमारे पास आइसोलेशन वार्ड्स के हैं। हमारे पास जो क्वारंटाइन कमरे जो हमने बेड्स किए हैं वो भी लगभग तेरह हज़ार हम कर चुके हैं। अभी संख्या हमारी बढ़ानी पड़े तो बहुत सी बिल्डिंग्स ऐसे हमने विचार की हुई है जिसके अंदर विचार करके उनको आगे भी क्वारंटाइन किया जा सकता है। जो माइग्रेंट लेबर थी उनके साढ़े पाँच सौ कैंप्स बनाए गए थे, जिसके अंदर अभी भी 208 कैंप्स में लोग वहाँ रह रहे हैं, लगभग साढ़े पंद्रह सौ, साढ़े पंद्रह हज़ार, सॉरी, तो साढ़े पंद्रह हज़ार लोग वो रह रहे हैं।
जी
तो इन सारी व्यवस्थाओं का उपयोग यदि केसेस बढ़ते हैं तो उन स्थानों के उन स्थानों पर इनको उपयोग किया जाएगा।
जी, जैसा कि आपने बताया 10 अस्पताल हैं, तो ये जो 10 अस्पताल हैं इनमें जो कोविड पेशेंट्स नेगेटिव आ गए हैं उन लोगों को भेजा जाता है, या इसके निचले स्तर पर जैसे विदेशों में या आईसीएमआर कह रहा है कि 3 लेयर बनाई गई हैं कि जिनमें थोड़े कम सिम्टम हैं उनको अलग रखा जाए, फिर उससे ज़्यादा आगे तो उसको दूसरे अस्पताल में, फिर तीसरा वो अस्पताल जो ये 10 मेडिकल कॉलेज है जहाँ पे वेंटिलेटर वगैरह की सुविधाएं उपलब्ध हैं। इस रणनीति को भी हमने अपनाना शुरू कर दिया है अभी।
हाँ बिल्कुल मुकेश जी, जो 10 अस्पताल हैं उसमें एक प्रकार तो आईसीयू के केसेस हैं जो थोड़ा ज़्यादा गंभीर हो गए हैं, वेंटिलेटर्स की ज़रूरत पड़ सकती है, तो ऐसे केसेस एक्टिव केसेस। एक जो एक्टिव से बाद में 14 दिन के बाद नेगेटिव हो जाते हैं उनको आइसोलेशन वार्ड्स में रखा जाता है। अगले 14 दिन तक ऐसे वार्ड्स में रख करके फिर उनको बाहर भेजा जाता है। कुल मिला के 28 दिन तक उनकी देखरेख करते हैं। पहले ये लोग वार्ड्स में होते हैं, फिर बाद में इनको क्वारंटाइन में रखा जाता है, ताकि 28 दिन के बाद भी अगर ये ठीक होते हैं तब इनको जाने दिया जाता है।
मतलब उन मेडिकल कॉलेज से शिफ्ट करके फिर जहां पर इनको क्वारंटाइन किया जाता है वो दूसरी जगह है। खासतौर से जो मुश्किलात आ रही हैं हॉस्पिटल वालों के लिए, डॉक्टर्स के लिए, वो ये आ रही है कि अधिकतर जो जमाती पेशेंट्स हैं वो अस्पताल वालों को भी कॉपरेट नहीं कर रहे, सरकार को भी कॉपरेट नहीं कर रहे। जब उनको भेजा जाता है तो बिहेवियर उनका ठीक नहीं है और कुछ तो ऐसी हरकतें की जा रही हैं जो अभी आप और हम टीवी पे दर्शकों के सामने साझा भी नहीं कर सकते। तो उन केसेस में सरकार के सख्त होने की ज़रूरत है, तो कितनी सख्ती बरतने के आदेश आपने दिए हैं?
आ, मुकेश जी, आ, नहीं मुकेश जी, साझा करने में कोई आपत्ति नहीं है। ये प्रारंभ में जब ये सारे तबलीगी लोग मिले थे, जिनको पॉजिटिव पाया गया था, जिनको क्वारंटाइन किया गया था, उन लोगों ने शुरू के 3-4 दिन तो कई प्रकार के विरोध किए थे, उत्पात मचाया था, लेकिन 3, 4, 5 दिन के बाद जब उनको ध्यान में आ गया कि गंभीर बीमारी है, उसके बाद उन लोगों ने उस प्रकार के व्यवहार को रोक दिया और अब सामान्य जो मरीज होता है उस तरीके से व्यवहार करते हैं। अब जो क्वारंटाइन में रखे जाते तो क्वारंटाइन में भी रहते हैं। अब कोई ऐसी समस्या ज़्यादा नहीं है। इतना ही है कि जो लोग समय अपना पूरा कर चुके हैं, जिनको बाहर जाना है, और ख़ास करके उसमें से विदेश के भी कुछ लोग हैं, यानी विदेश के हमारे यहाँ 107 लोग ऐसे थे जो विदेशी तबलीग से संबंध रखते थे।
जी।
ऐसे ही 800 लोग ऐसे थे जो दूसरे प्रांतों से Haryana में आकर के और तबलीगी ऐसे नाते से आ, वो पाए गए थे। अब इनका समय पूरा होने के बाद इनको जाने की छटपटाहट है अपने अपने घरों में, लेकिन अभी चूँकि इंटरस्टेट जो मूवमेंट है वो सब बंद है, इसलिए अभी तो इनको यहीं पर क्वारंटाइन की अवस्था ही और रखा जाएगा।
जी।
जी, बात इंटरस्टेट की आपने की तो उस पर, क्योंकि Haryana काफ़ी राज्यों से घिरा हुआ है, उत्तर प्रदेश से, दिल्ली से, हिमाचल से, पंजाब से, और कुछ जो अभी देखने में मिल रहा है कि उत्तर प्रदेश की सरकार ने कुछ बसें भेज दी कोटा, कोटा से जो बच्चे वहाँ पर पढ़ रहे थे उनको वापस बुला लिया। नीतीश कुमार भी कह रहे हैं कि हम भी बसें भेजेंगे, ममता बनर्जी भी कह रही है कि हम भी भेजेंगे। तो जो नरेंद्र मोदी साहब ने कहा था पहले दिन कि जहाँ हैं वहाँ पे रहिए, उस चीज़ का वो उल्लंघन हो रहा है। और अभी मुझे ये नहीं लगता कि ये राइट समय है कि लोगों को इस तरीके से बस में भर के लाया जाए। उत्तर प्रदेश में तो केस भी आ गया कि एक बच्ची जिसको लाया गया वो फिर कोरोना पॉजिटिव निकली। Haryana sarkar की क्या रणनीति है कि जो बाहर हरियाणवी फंसे हैं या जो लोग प्रवासी मजदूर हैं या Haryana में जो लोग फंसे हैं उनको बाहर भेजा जाए और हरियाणवियों को अंदर लाया जाए, ऐसी कोई आपकी प्लान है, कोई व्यवस्था आप करने की सोच रहे हैं?
देखिए, साढ़े पंद्रह हज़ार लोग जैसे मैंने बताया वो बाहर के प्रदेशों के Haryana में हैं, तो वो तो जब तक इंटरस्टेट मूवमेंट नहीं खुलती है तब तक वो उनको Haryana में ही रखा जाएगा और ये फैसला नेशनल लेवल पर लिया जाएगा, तभी जाकर के कुछ आगे किया जाएगा।
जी।
हाँ, हमने अपने Haryana के सब लोगों से बाहर जहाँ जहाँ हैं वहाँ पर उनसे संबंध बनाए हुए हैं। हमारे रेजिडेंट कमिश्नर वहाँ के प्रदेशों के रेजिडेंट कमिश्नर के साथ लगातार अपना तालमेल रखे हुए हैं।
जी।
अभी प्रदेश के जितने भी बाहर लोग हैं उनमें कोई कठिनाई नहीं है। कोटा में भी लगभग एक हज़ार के आसपास यहाँ के विद्यार्थी, ऐसा हमको जानकारी मिली कि वहाँ पर वो हैं, लेकिन अभी सब सुरक्षित हैं, किसी प्रकार की कोई कठिनाई उनको नहीं है। अब चूँकि बाकी प्रदेशों ने भी कहा है कि वो भी अपने विद्यार्थियों को और वहाँ से वापस लाएंगे, आ, ऐसी स्थिति में केंद्र सरकार ज़रूर कोई ना कोई मुझे लगता है निर्णय लेगी, ताकि ऐसे जो दूर फंसे हुए पढ़ने वाले विद्यार्थी होंगे अथवा अन्य लोग होंगे उनको किसी न किसी एक प्रावधान से, यानी कोई एक सिस्टम से लाना चाहिए, ताकि कोई कोरोना की बीमारी वो इधर से उधर संक्रमण के लिए ना पहुंचे, ना ले जाएं। वहाँ क्वारंटाइन में रख करके पर्याप्त समय जब हो जाए तब अगर उनको बदला जाता है तो कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन बहुत हड़बड़ में जल्दी जल्दी में नहीं करना चाहिए।
जी, क्योंकि प्रदेश के मुखिया हमारे साथ हैं, मनोहर लाल खट्टर साहब हमारे साथ हैं, और आज जब हमने सोशल मीडिया पर ये शेयर किया कि आज मुख्यमंत्री हमारे साथ जुड़ेंगे रात को आठ बजे, तो जो सवालात है वो लगातार बढ़ते जा रहे हैं। और किसानों से हम शुरुआत करेंगे और सबसे पहले आपसे हम जानेंगे कि क्योंकि किसान के लिए भी ये मुश्किल समय है, तो Haryana की सरकार, मनोहर लाल खट्टर साहब की सरकार किसानों के लिए क्या कर रही है, पहले आप बताइए, फिर उनकी जो कुछ सवालात हैं वो आपसे जानने की मैं कोशिश करूंगा।
देखिए, इस बार फसल की प्रोक्योरमेंट ये अपने आप में एक चैलेंजिंग विषय है। हमने उसकी सारे सिस्टम बना लिए हैं, चाहे सरसों की प्रोक्योरमेंट हो 15 अप्रैल से शुरू कर दी थी, गेहूं की प्रोक्योरमेंट 20 तारीख से शुरू की है, लेकिन प्रोक्योरमेंट सेंटर्स पहले से कहीं अधिक बनाए गए हैं, इसलिए नए जो प्रोक्योरमेंट सेंटर्स हैं वहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर है, लॉजिस्टिक्स है, ये प्रॉब्लम सारी आने ही वाली थी, हमको ही पता है।
जी।
लेकिन जैसे सरसों की मंडियों की तकरीबन सब स्थिति ठीक हो गई है, आज लगभग एक लाख पचहत्तर हज़ार मीट्रिक टन ये सरसों खरीदी जा चुकी है, तो इसलिए ये लगातार ठीक हो गई है। ऐसी गेहूं की भी, क्योंकि दो दिन पहले ही शुरू हुआ, 20 तारीख और आज 21 तारीख है, इसलिए ये भी दो या तीन दिन में सारी चीज़ें ठीक होने वाली थी। मुझे लगता है कल 21 तारीख तक ये भी सब चीज़ें ठीक हो जाएंगी। इसमें थोड़ा एक जिसको कहना चाहिए विरोध आड़ती समाज की ओर से था, आड़तियों से भी हमारे लोगों ने बातचीत की है, सबसे मीटिंग्स हुई हैं। उन मीटिंग के बाद अब वो भी इस बात को मानने लगे हैं कि कोरोना के इस अड़चन, कोरोना के इस सारे संकट के समय उन लोगों को साथ लग करके सब करना चाहिए। और ज़्यादातर मंडियों में आज जो है वो प्रोक्योरमेंट शुरू हो गई है, आड़तियों ने अपना काम करना शुरू कर दिया है। छोटी मोटी शंकाएं थी वो उनकी दूर कर दी गई हैं। क्वांटिटी किसी कितनी क्वांटिटी को लेके आ सकते हैं और बारिश से अगर आएंगे तो भीड़ नहीं बचेगी। और यही जो हमारी प्रोक्योरमेंट है जो पहले 500 मंडी में 400 मंडी में होती थी, अब ये लगभग सत्रह अठारह सौ मंडियों में हो रही है। और इसका समय भी जो पहले एक महीना होता था, अब ये दो महीने ढाई महीने में सारी प्रोक्योरमेंट हो जाएगी। एक एक दाना हम किसान का खरीदेंगे, ये हमने किसान को विश्वास दिलाया है। इसलिए किसी प्रकार के कोई किसानों में दुविधा नहीं है। हाँ, अगर हमको संकट थोड़ा आया है तो जैसे मार्च में भी वर्षा ओले आए थे, अभी इन दोनों अप्रैल में भी कई जगह पर वर्षा हुई है, तो इसके कारण से थोड़ा अनाज जो गीला हुआ उसको सुखा करके भरने का काम ये हमको वहाँ ज़रूर कराना पड़ेगा। इसके लिए थोड़ा कष्ट हुआ है, फिर भी जो कष्ट आ रहे हैं सब किसान, सब आड़ती, हम सब लोग, हमारे गवर्नमेंट के एम्प्लॉइज मिल करके उसको झेल रहे हैं और इसमें से रास्ता निकाल के किसान की किसी प्रकार की कोई हम कठिनाई उसको नहीं आने देंगे।
जी।
पूरी मार्केट प्रोक्योरमेंट उसकी की जाएगी।
जी, जो आरती हैं वो लोग कह रहे हैं कि जी जो पुरानी प्रक्रिया है वो ही अच्छी थी, सरकार एक नई विधि से खरीदवाना चाह रही है, तो उस मसले को हल कर लिया गया है, ये माने हम?
हाँ, वो लगभग हल हो गया, क्योंकि हमने उनको कहा है कि जो किसान जितना पैसा आपने किसान से लेना है उतना आप लिखवा करके उनसे ले लीजिए और वो पैसा आप अपने बैंकों में रख लें, बाकी पैसा किसान को ट्रांसफ़र कर दें। क्योंकि फूड कॉरपोरेशन इंडिया की एक कंडीशन ये आई है कि जो फसल किसान की है वो पैसा किसान का है तो किसान के सीधे खाते में जाना चाहिए, लेकिन हमने एक मध्य मार्ग निकाला है कि इस बार किसान के खाते में सीधा नहीं जाएगा, लेकिन आड़ती के खाते में जाने के बाद जितना किसान उसकी सहमति देगा उतना ही आड़ती उस पैसे को रोकेगा, बाकी पूरा पैसा किसान के खाते में जाएगा। और ये बड़ा स्वाभाविक भी है, एक तर्कसंगत बात है कि पैसा किसान का है तो किसान को जाना चाहिए, वो किसी को बीच में रोकना नहीं चाहिए।
जी।
बाद में किसान अपने अकाउंट में जाने के बाद जिसको चाहे दे दे, उसमें हमारे हमारी कोई आपत्ति नहीं है।
जी, कुछ किसानों की शिकायत ये आ रही है कि नमी के नाम पर उनको वापस भेज दिया जा रहा है, तो उस चीज़ को लेकर भी कोई कदम उठाए हैं कि किसान, क्योंकि आजकल मंडी तक पहुंचना ही बड़ी बात है, उनको वापस ना जाना पड़े, इस चीज़ को लेकर कोई निर्देश आपने अपने अधिकारियों को दिए हैं?
देखिए, नमी तो कम से कम जो स्टैंडर्डाइज्ड सिस्टम है, जो अन, जिस जिस नमी के आधार के ऊपर वो फसल ली जा सकती है, उसका जो पैरामीटर पैमाना है, उतनी नमी तो कोई ऐसी बात नहीं, लेकिन उससे ज़्यादा नमी होगी तो उसके लिए कोई व्यवस्था हमको करनी पड़ेगी। वहाँ पर मंडी में उस अनाज को सुखाने के लिए, फैलाने के लिए कोई व्यवस्था करनी होगी। यदि हम नमी वाला अनाज एक बार बोरी में भर लेते हैं तो आपको पता है कि एफसीआई के गोडाउन में सालों साल भी कई बार अनाज पड़ा रहता है और वो अनाज खराब होता है।
जी।
बाद में यही शिकायतें मिलती हैं कि एफसीआई के गोडाउन में अनाज सड़ गया है, तो वो सड़े नहीं, इसलिए उसको किसी भी कीमत पर जो जितनी अलाउड परसेंटेज ऑफ मॉइस्चर है उससे ज़्यादा मॉइस्चर पर किसान जो है उससे नहीं लिया जाएगा। किसान को हम समझाते हैं। और आखिर ये पानी है तो पानी तो सूख ही सकता है, दो दिन में सूखे, तीन दिन में सूखे, वो जैसे ही मॉइस्चर ठीक होगी उस समय उसको लिया जाएगा।
जी। जी, किसान से ही जुड़ा एक और सवाल हम पूछ रहे हैं आपसे। यमुनानगर के आसपास का जो इलाका है वहाँ पर यमुना के पार भी कुछ किसानों की ज़मीन है, वो इलाका आ जाता है उत्तर प्रदेश का। वैसे ही ये वाली समस्या Haryana के साथ राजस्थान में भी कुछ किसानों की खेती है, तो इंटरस्टेट लेवल पर मुख्यमंत्री स्तर पर क्या बातचीत हो रही है कि जिन किसानों की ज़मीन दूसरे स्टेट में भी आती है उनके लिए भी कोई योजना बनाई जा रही है?
देखिए, इसमें जिन किसानों की ज़मीन Haryana में है, जिन्होंने रजिस्ट्रेशन अपना कर दिया है समय पर, ऐसे सब लोगों की फसल पहले ली जाएगी। और जब ये किसानों की फसल पूरी ले ली जाएगी, इसके बाद जिन्होंने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है, चाहे वो Haryana के अंदर के होंगे चाहे वो इंटरस्टेट बाहर के होंगे, उसके बाद उनको ली जाएगी। लेकिन किसी किसान का कोई दाना बचने नहीं दिया जाएगा। पहले भी हम लेते हैं, इस बार भी लेंगे। उसका क्रम जो है वो तय कर दिया है, पहले रजिस्टर्ड किसान, बाद में अनरजिस्टर्ड किसान।
नहीं, ये जो सवाल था मेरा कि जो दूसरे राज्यों में अब खेती करनी है उनको, तो उनको जाने की, वहां पे खेती करने की इजाजत मिल जाए, और वैसे किसान अगर दूसरे स्टेट के Haryana में जिनकी जमीन है उनको आपकी तरफ से इजाजत मिल जाए, ये ये सवाल मेरा है।
किसानों को जिसको खेती के लिए आना जाना है उसको लोग कोई रुकावट नहीं है, उसके अलग से पास बनते हैं, पास लेकर के वो जा भी सकते हैं, पास लेकर के आ भी सकते हैं।
जी, अब जो दूसरी आ, सवाल मेरा है वो दैनिक भोगी जो मजदूर हैं और इसमें अधिकतर प्रवासी मजदूर हैं या जो हमारे Haryana के गरीब मजदूर हैं, उनको लेकर भूखा ना सोए, ये आपने बार बार कहा है कि दो वक्त की रोटी तो हमने पहुंचानी है और अभी वक्त काफ़ी मुश्किल है, तो इस चीज़ को लेकर आपने जैसा कहा कि ये जो कोरोना की बीमारी है पता नहीं कब तक हमें सताएगी, तो कोई रणनीति आपने बनाई है मजदूरों के लिए ख़ास तौर से मैं जानना चाहता हूँ Haryana sarkar क्या करेगी?
देखिए, जो गरीब मजदूर हैं, जो ऐसे गरीब लोग हैं जिनको बीपीएल हम कहते हैं, ऐसे परिवारों के लिए पहली बात तो केंद्र सरकार की ओर से जो सहयोग मिला कि हमने इन दो महीनों में डबल राशन, बल्कि तीन महीनों में डबल राशन देने की बात की है और वो फ्री में की है, उनको सबको मिल रहा है। जिनके राशन कार्ड नहीं बने हुए उनको भी हमने डिस्ट्रेस्ड ऐसे पर्सन के नाते से टेम्परेरी तीन महीने के उनको कूपन दिए हैं इन तीन महीनों में उनको भी राशन मिलेगा।
जी।
और हमारी जो सरकारी तौर पर या सामाजिक संस्थाओं के माध्यम से लगातार भोजन के पैकेट्स, जो आदमी ऐसा है जिसको मानो नहीं बना पा रहा है, उस कहीं इधर से उधर कहीं आते जाते हुए वो कैंपों में रुक गया है, ऐसे सब लोगों को भी लाखों पैकेट्स प्रतिदिन बांटे जा रहे हैं। कल में भी साढ़े सात लाख पैकेट ये बांटे गए हैं और मैं समझता हूँ लगभग एक करोड़ से ऊपर ये पैकेट अभी तक बांटे जा चुके हैं। और ऐसे ही लगभग चालीस हज़ार लोगों को पंद्रह दिन का राशन इसके पैकेट्स बांटे जा चुके हैं।
जी।
तो इससे साढ़े चालीस हज़ार तो एक दिन में, यानी ये कुल मिलाकर के चार लाख के लगभग हो चुके होंगे। तो ऐसे ही भोजन, सूखा भोजन भी बांटा जा रहा है, बना हुआ भोजन भी बांटा जा रहा है और जो लोग राशन कार्ड नहीं है उनको एक प्रकार से कूपन भी दिए जा रहे हैं ताकि वो पीडीएस की दुकान से तीन महीने के लिए अपना हर बार राशन ले सके। ऐसे सब परिवारों को एक हज़ार रुपया सप्ताह ये पैसा भी अब दे रहे हैं। हमने जो हमारे कंस्ट्रक्शन वर्कर्स रजिस्टर्ड हैं साढ़े तीन लाख उनको पैसा दे रहे हैं।
जी।
तो इन सारी विषयों को लेकर लगभग 22-23 लाख लोगों को ये सहायता हमारी पहुंची है और पहुंच रही है। किसी किसान, किसी भी व्यक्ति को, मजदूर को, गरीब को दो समय का भोजन निश्चित है, हमारे यहाँ कोई कठिनाई नहीं आएगी। और हमारे लगातार हेल्प सेंटर्स बने हुए हैं, उन हेल्प सेंटर पर जो कॉल्स आती हैं, जैसे ही किसी कॉल आती है अगले क्षण उस ज़िले का कोई, उस व्यक्ति, उस जगह का कोई व्यक्ति उस परिवार में पहुंचता है और उसको समस्या जो उसकी सारी वो बताता है।
जी।
बहुत जल्दी हम एक ऐप जारी करने वाले हैं जिसका नाम होगा हेल्प मी। ऐसी हेल्प मी की ऐप जैसी जारी होती है एक आध दिन में हो जाएगी, तो उसमें किसी व्यक्ति की कोई कठिनाई होगी वो उसको दबाएगा, इन्फॉर्मेशन मिलेगी, उसके पास जा करके और उसकी समस्या का हल पूछा जाएगा।
जी, इस वक्त क्योंकि ये जो आप मदद कर रहे हैं, जाहिर है कि इस मदद के लिए ना तो देश तैयार था, ना Haryana तैयार था, ना Haryana की सरकार तैयार थी, तो एक आर्थिक बोझ सरकार पे पड़ा है।
आर्थिक दृष्टि से इस वक्त हम कहाँ पे खड़े हैं, इस वक्त अपने हालात कैसे हैं, और इन मुश्किल हालात में क्योंकि जो रेवेन्यू के सारे साधन हैं वो लगभग ठप से हो गए हैं, तो सर्वाइवल के लिए हमारा रोड मैप क्या है?
हाँ देखिए, ये जो महीना है, इस महीने का हमने सारा रोड मैप अपना बना लिया है। हमारे पास जो अपने पहले के साधन थे, हमने इस बार जो इस महीने की जो हमारे कुछ लोन भी हमने लिया है और उस लोन के माध्यम से और ये सब की जो सैलरीज हैं वो दे दी गई हैं। क्लास वन, क्लास टू, ये सैलरीज आज और कल में दी जा रही हैं। पेंशन्स प्राय सब चली गई हैं। हमारे पास इस महीने के लिए कोई किसी प्रकार की कठिनाई नहीं है।
जी।
हमने 1200 1300 करोड़ रुपया इस आपदा से यानी मुक्ति पाने के लिए जो खर्चा है वो उसमें से कर रहे हैं। हमने जनता को भी आह्वान किया कोरोना रिलीफ फंड उसमें योगदान करें, और चाहे वो कर्मचारी हों और चाहे अन्य लोग हैं, उन सबने मिलकर के लगभग 200 करोड़ रुपया ये इस समय तक हमें प्राप्त हो चुका है।
जी।
और मैं ये बताना चाहूँगा कि हमने तो हर हर व्यक्ति को आह्वान किया है, यानी स्कूल जाने वाला विद्यार्थी, कॉलेज जाने वाला विद्यार्थी, हमारा किसान, हमारा कोई भी व्यक्ति, हमने तीन करोड़ सब पौने तीन करोड़ लोगों का है कि समाज के साथ जुड़िए। आए हुए इस कोरोना के संकट में सबको संवेदनशील होकर के आगे आना चाहिए। राशि का विषय नहीं है, सबको इस समस्या के साथ जोड़ के खड़े रखना और उनके मन में भी आए कि हम इसका समाधान कैसे करेंगे, इस नाते से हम सबको कहा है कि सब इसमें योगदान करिए। तो ऐसे इस महीने तो सब निकल रहा है, अगले महीने के लिए फिर देखेंगे केंद्र सरकार की ओर से कुछ हमको योगदान मिलेगा।
जी।
हो सकता है तीन तारीख से लॉकडाउन खुलता है तो गतिविधियां दोबारा चालू हो सकती हैं। रजिस्ट्रियां हमने खुलवाई हैं, उन रजिस्ट्रियों को करवाने के लिए लोग भी आ रहे हैं। अभी जो कुछ छोटे बड़े काम शुरू होंगे बीस तारीख से, इंडस्ट्री को चलने के लिए भी हमने प्रावधान किए हैं। प्राय प्राय हर जिले में जिन लोगों ने अप्लाई किया है उनको छोटी छोटी मात्रा में जिनके मजदूर थे उनको काम करने के लिए चालू कर दिया गया है। वाहन ट्रांसपोर्ट सिस्टम थोड़ा चला है, तो जहाँ जहाँ ये कंटेनमेंट जोन से बाहर का एरिया है वहाँ कुछ काम शुरू हुए हैं और इसको फेज में धीरे धीरे इसको बढ़ाएंगे ताकि अगले महीने तक कुछ ईज आउट हो सके मामला।
जी, जो लगातार आप मदद कर रहे हैं और आपने बताया कि इस महीने का तो इंतज़ाम हो गया है और उसके बाद केंद्र सरकार से भी मदद मिलेगी। अब अगर हम प्राइवेट सेक्टर की बात करें तो प्राइवेट सेक्टर में भी आप लगातार लोगों से अपील कर रहे हैं कि जो आपके एम्प्लॉयज़ हैं उनको सैलरी दी जाए, सैलरी ना काटी जाए। स्कूल्स में आपने कहा है कि जो फीस है वो तीन महीने की नहीं बल्कि एक महीने की ली जाए। तो इस महीने तो जो वो उद्योगपति हैं या जो छोटे मोटे कारोबारी हैं वो कर रहे हैं, लेकिन हालात उनके भी मुश्किल भरे हैं। आप इस चीज़ को भली भांति समझते हैं क्योंकि आपने दुनिया देखी और सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से समझते हैं। तो आपको लगता है कि वो जो मदद की उम्मीद सरकार से रख रहे हैं कि इस मुश्किल वक्त में सरकार हमारी मददगार साबित होगी तो हम दूसरों के मददगार साबित हो सकते हैं, तो उनके लिए कोई विशेष प्लान, खासतौर से जो छोटे उद्योगपति हैं, स्कूल जो लोग चला रहे हैं, उनकी हम बात कर रहे हैं।
देखिए, <clears throat> चूँकि सरकार के पास स्वयं भी जैसा लोगों का व्यापार घटा है, सरकार का रेवेन्यू भी घटा है, इसलिए आज विषय देने का या कुछ ग्रांट देने का या कुछ माफ़ करने का उतना ज़्यादा नहीं है जितना सर, जितना लोगों को इसमें से सुविधापूर्वक के टाइम आगे बढ़ाने की बात है।
जी।
उसमें हमने कई चीज़ें डेफर ज़रूर की हैं कि जिन चीज़ों की लास्ट डेट्स मार्च अंत में थी, अप्रैल में थी, उसको हमने किसी को एक महीना बढ़ाया, किसी को दो महीना बढ़ाया, तीन तीन महीने भी बढ़ाया है। जो बैंकों की किस्तें थी उनको हमने तीन महीने के लिए बढ़ा दिया है। किसान को जो पेमेंट करनी होती है उसको भी हम तीन महीने के लिए बढ़ा दिया है। इसलिए ये सब चीज़ें अपने अपने डिपार्टमेंट के हिसाब से, अपने अपने उद्योग के हिसाब से सब लोग इसको समय को एक प्रकार से कैसे आगे बढ़ाया जाए, ये तो अंतोगत्वा एक बार यानी ये कोरोना के संकट में से हम बाहर निकल आए, बाहर निकलने के बाद उसकी निश्चित योजनाएं बनेंगी।
जी।
आज किसी के ऊपर कोई दबाव नहीं डाला जा रहा कि कोई आदमी किसी प्रकार का पैसा या किस्त या चीज़ नहीं दे पा रहा, उसके कारण से उसको कोई नुकसान हो। इसमें से हमने सब चीज़ों को मुक्त किया है। बाद में जब समाप्ति होती है फिर बैठ के विचार किया जाएगा कि किस चीज़ को डेफर कर सकते हैं, कहाँ सहायता की जा सकती है, कहाँ लोगों से लिया जा सकता है। ये सब चीज़ें कम से कम तीन मई के बाद ही विचार होगी, उससे पहले अभी विचार नहीं करेंगे।
जी। जी, जो कुछ स्कूल एसोसिएशन वाले हैं वो कह रहे हैं कि जो फीस दे सकते हैं, जो जिनको सैलरीज मिल रही है, लगातार सैलरीज मिलती है लोगों को, अभी भी मिल रही है, तो ये एक महीने की बजाय अगर कोई तीन महीने की देना चाहे तो उसको सरकार को कहना चाहिए कि दे दे, क्योंकि स्कूल की भी मदद होगी। एक प्लेज मनी की वो बात कर रहे हैं कि प्लेज मनी के तौर पे जो पैसा बैंकों में पड़ा है, सरकार को भी उसका फ़ायदा नहीं हो रहा, तो इस मुश्किल वक्त में वो प्लेज मनी अगर रिलीज़ कर दें तो वो सैलरीज वगैरह ठीक से दे पाएंगे, मेंटेनेंस वगैरह, क्योंकि आप के कहने पर, सरकार के कहने पे वो लोग चार्ज नहीं कर रहे हैं। तो ऐसी अपील आप कर सकते हैं कि जो लोग दे सकते हैं वो तो दें, जो नहीं दे सकते हैं उनके लिए तो नियम आपने बना दिया।
हमने मुकेश जी वही बात, जब हमने ये सर्कुलर निकाला था उसमें यही था कि जो नहीं दे सकते वो ना दें, उनके बच्चों की एडमिशन्स में नाम ना काटा जाए, उसको नाम ना काटा जाए, लेकिन जो लोग दे सकते हैं उनको देना ही चाहिए।
जी।
आखिर विद्यालयों के अपने खर्चे हैं, हर एक संस्थान का खर्च है, इसलिए ये एमिकेबली सब चीज़ें आगे चलाई जाए। इसमें नियमों से नहीं चलने वाला, इसमें तो कुल मिलाकर हम आपसी समझ के साथ अपनी योजना बना के सारे फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस को उसके हिसाब से आगे बढ़ाया जाए।
जी, आप इस वक्त पूरे दुनिया के हालात से वाकिफ़ हैं। नरेंद्र मोदी साहब के सबसे करीबी और पुराने मित्रों में से आप हैं, हम जानते हैं, और जब प्रचारक थे उस समय से लेकर अभी तक की जो दोस्ती है वो जग जाहिर है।
और मोदी साहब पूरे दुनिया के टच में हैं और एक बड़े नेता बन के, विश्व स्तर के नेता बन के उभरे हैं। जो दवाइयों की मांग अमेरिका ने की तो अमेरिका को दिया, किसी दूसरे देश ने की तो दूसरे देश को किया। ये जो संकट है कोरोना को, क्या इसको अभी हम समझ पाए हैं? और इससे क्योंकि बड़े-बड़े देशों के हाथ खड़े हो गए हैं, ट्रंप जो है आजकल धमकी भी देते हैं, सवाल भी उठाते हैं, ऐसे हालात में जो संयम है उस संयम कितना ज़रूरी है और इन हालात से निपटने के लिए हम कितने तैयार हैं, देश की बात अगर हम करें तो।
देखिए, विश्वव्यापी संकट है और इसमें सब दुनिया भर के लोग बड़ी समझदारी से काम ले रहे हैं कि सबसे पहले इस कोरोना को अपनी जगह पर किस प्रकार से कंटेन किया जाए, रोका जाए, उसको कैसे समाप्त किया जाए। अब इस सारे में एक दूसरे का सहयोग सब लोग कर रहे हैं। लगातार अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी मीटिंग्स हो रही हैं और एक दूसरे के अनुभवों का लाभ सब ले रहे हैं। जहाँ कहीं इस रोग को समाप्त करने के लिए कोई मानो नई दवा है, वायरस है, नया कोई टेक्निक है, उसको उपयोग करने के लिए सब एक दूसरे का सहयोग कर रहे हैं। और मैं समझता हूँ कि बहुत ही, जिसको कहना चाहिए, सूझबूझ से, बहुत ही धैर्य से इन चीज़ों को सब लोग करने में लगे हैं। निश्चित रूप से इसका मुकाबले इसका मुकाबला करने के लिए सब लोग मिलकर के काम करेंगे तो हम अपने लक्ष्य की प्राप्ति कर पाएंगे।
इस वक्त आप प्रदेश के नंबर वन चैनल Khabrain Abhi Tak पर हैं और जो जनता आपको देख रही है और आप की ईमानदारी की कायल है, उस जनता को आप इस मुश्किल वक्त में क्या संदेश देना चाहेंगे?
आ, मुकेश जी, मैं लोगों को ये कहूँगा कि ये बीमारी कोई आ, किसी व्यक्ति का, किसी जाति के हिसाब से, किसी आ, वर्ग के हिसाब से, किसी जगह के हिसाब से कोई आ, ना तो उसकी प्रेफरेंस होती है, ना उसका कोई तर्क होता है। वो सबको सावधानी बरतनी चाहिए कि इस बीमारी से कैसे बचा जाए। हमने कितने आह्वान किए हैं कि घर पर रहें और कुल मिला के सैनिटाइज वो अपने आप को करें, सोशल डिस्टेंसिंग बनाकर रखें और सामाजिक वातावरण इसमें सद्भावना बनी रहे।
जी
क्योंकि ये जो तबलागी तबलीगी जब से ये मामला हुआ है तो तरह तरह की चर्चाएं कुछ ना कुछ मीडिया में, सोशल मीडिया में आने लगी। उसके लिए भी मैंने धर्म गुरुओं से भी मिलकर कहा कि अपने समाज की एकता ये बना कर रखें, स्वार्थ बना कर रखें, भाईचारा बना कर रखें और सब मिल कर के, यानी अलग अलग रहते हुए भी, फिजिकल डिस्टेंसिंग ये रखते हुए भी सब मिल करके एकजुट होकर के इसका मुकाबला करें। इसके लिए जो त्याग करना पड़े, सर्वस्व त्याग करने के लिए भी तैयार रहना चाहिए। इतनी बात मुझे कहनी है।
जी, आखिरी सवाल मेरा आपसे कि धीरे-धीरे हम लॉकडाउन खोलने की कोशिश करेंगे क्योंकि वो आर्थिक दृष्टि से बहुत ज़रूरी है, लेकिन अभी जो देश के हालात हैं, जो दुनिया के हालात हैं, लगातार जो केसेस में इजाफा हो रहा है, तो कहीं ना कहीं व्यक्तिगत तौर पे आपके मन में ये शंका आती है कि अगर लॉकडाउन खोल दिया तो ये जो पिछला लॉकडाउन था, जो पिछला Curfew का कई राज्यों में जो लगाया गया, वो सारी की सारी चीज़ें धुल जाएंगी और लॉकडाउन खोलने से फ़ायदे की बजाय नुकसान हो सकता है, क्योंकि नरेंद्र मोदी साहब ने भी कहा था जान है तो जहान है। तो इस वक्त आपकी क्या रणनीति है? जान तो जाहिर है कि सबसे ऊपर है ही है, लेकिन फाइनेंशियल दृष्टि से लॉकडाउन के कहीं नेगेटिव इम्पैक्ट तो नहीं आएगा लॉकडाउन अगर हम ख़त्म करते हैं तो?
हाँ मुकेश जी देखिए, लॉकडाउन खोलना कि नहीं खोलना इसमें अभी समय बाकी है।
जी।
तीन तारीख तक तो हमारा लॉकडाउन ये चालू रहने ही वाला है। इसके बाद उस समय स्थितियां क्या बनती हैं उसके ऊपर निर्भर करेगा। लॉकडाउन अगर स्थिति सुधरती नहीं है तो इस लॉकडाउन को बढ़ाना ही पड़ेगा। हम एक तरफ आर्थिक स्थिति देखते हैं, एक तरफ जान की बाजी लगी है, इसलिए जान की बाजी जिस बात पर लगी है उसको पहले देखना पड़ेगा।
जी।
हम आर्थिक दृष्टि से थोड़ा दिन पहले करें बाद में करें, ये बात का विषय है। हाँ, जितनी योजना अब बनी है कि 20 अप्रैल के बाद हमने धीरे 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 चीज़ों को ठीक करने के लिए कदम आगे बढ़ाए हैं, लेकिन उन्हीं क्षेत्रों में जो क्षेत्र कंपैरेटिवली थोड़ा सुधार की तरफ है, थोड़ा सुरक्षा की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, जिसको ग्रीन जोन हमने कहा है, कंटेनमेंट एरिया से बाहर है और भी बड़े फेजेज में किया है, तो इसलिए एकदम लॉकडाउन खोलने की बात तो अभी कहीं नहीं आई है। जब एकदम कोई लॉकडाउन तब खुलेगा जब सब तरफ से सारे खतरे खत्म हो जाएंगे।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया मनोहर लाल खट्टर साहब आपका, मुख्यमंत्री जी, आप Khabrain Abhi Tak के साथ जुड़े और जो भी हमारे सवालात था आपने उनका सभी सवालात का बेबाकी से जवाब दिया। हम तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अभी आप देख रहे थे Haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर साहब के साथ ये हमारी खास बातचीत। BIG SHO में अब वक्त एक छोटे से ब्रेक का, ब्रेक के बाद BIG SHO को हम आगे बढ़ाएंगे, बने रहिए हमारे साथ। BIG SHO में हम इनसे हर वो सवाल पूछेंगे जो आप जिसका जवाब जानना चाहते हैं। रिपीट मारेंगे इसको यार। अब मोन्टाज नहीं करोगे? हाँ, मोन्टाज से लो, फिर कंटिन्यूटी बनी रहेगी। चलो, नमस्कार, आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा Haryana हिमाचल का नंबर वन चैनल Khabrain Abhi Tak. यह है BIG SHO और BIG SHO में मैं हूं आपके साथ मुकेश राजपूत। आज BIG SHO का ये स्पेशल एडिशन है क्योंकि आज BIG SHO में हमारे साथ जुड़े हैं Haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर साहब।
आपका बहुत बहुत स्वागत है BIG SHOW में। और BIG SHOW में आज जो जनता के सवालात हैं उनके जवाब हम आपसे इस शो में जानेंगे। बहुत बहुत स्वागत है आपका BIG SHOW में। ब्रेक के बाद BIG SHOW में आप सभी दर्शकों का एक बार फिर स्वागत है। BIG SHOW में अब बात करते हैं कोरोना महामारी की, जिस महामारी ने पूरी दुनिया में कोहराम मचा रखा है। आइए आपको वो Top 10 देश दिखाते हैं जहां पर इसके आंकड़े लगातार बढ़ते जा रहे हैं।
कोरोना ने इस वक्त पूरी दुनिया को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया है। ये खतरनाक वायरस लगातार इंसानों को अपनी चपेट में ले रहा है। आलम यह हो चुका है कि कुछ ही घंटों में आंकड़े बदल जाते हैं। आइए सबसे पहले बात करते हैं यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका की। कोरोना के सबसे ज्यादा मरीज अमेरिका में ही हैं। सात लाख निन्यानवे हजार से बढ़ा आंकड़ा। बहत्तर हजार लोग हुए रिकवर। बयालीस हजार लोगों की कोरोना ने निगली अमेरिका में जान। आइए बात करते हैं स्पेन की। स्पेन में दो लाख के पार पहुंचा कोरोना मरीजों का आंकड़ा। अस्सी हजार से ज्यादा लोगों ने किया रिकवर। बीस हजार आठ सौ से ज्यादा लोगों की चली गई जान। तीसरे नंबर पर इटली है, यहां पर भी कोरोना ने कोहराम मचाया है। एक लाख इक्यासी हजार से ज्यादा हुए कोरोना संक्रमित।
तो ये दुनिया के Top 10 देश हैं और इस Top 10 में शायद कोई नहीं आना चाहेगा। दुनिया की सबसे बड़ी महाशक्ति, सबसे बड़ी महाशक्ति यानी अमेरिका, जो नंबर वन है, अब हम कहें कि कोरोना के आंकड़ों में भी नंबर वन आ गया है, जो वो कभी नहीं चाहता था। अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप इससे काफ़ी ज़्यादा दुखी हैं और उन्हें अपने अमेरिका वासियों के लिए कुछ कर दिखाना है, क्योंकि कुछ समय के बाद वहां पर चुनाव भी हैं। तो उन्होंने एक बड़ी घोषणा की है कि जो महान अमेरिकन हैं उनका ध्यान रखने के लिए इस संकट की वजह से जिन अमेरिकन्स की नौकरी गई है उनको दोबारा से नौकरी दी जाएगी और जो विदेशी लोग हैं उनको अमेरिका में अब नहीं बसने दिया जाएगा। ये आदेश उनके अगले आदेश तक जारी रखा जाएगा। हम्म, पढ़वा दो क्या है ये, ठीक है चलो। क्या है? हाँ, तो जाहिर है कि इन हालात के चलते अमेरिका बहुत परेशान है। अमेरिका क्या पूरी दुनिया ही बहुत परेशान है, लेकिन अमेरिका परेशानी के साथ साथ चीन से बहुत खफा है और साथ ही ये कह दिया है कि अमेरिका ने जो झूठ बोला है या अब भी वो जो झूठ बोल रहा है तो उसको हम चेतावनी दे रहे हैं कि अगर उसने लगातार झूठ बोलना जारी रखा तो इसके परिणाम चीन को भुगतने पड़ेंगे। हाँ अच्छा, फिर दोबारा से ले लो। तो इन हालात से अमेरिका परेशान है और अमेरिका का परेशान होना वाजिब भी है, लेकिन अमेरिका चीन से बहुत गुस्से में है। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने चीन को चेतावनी दी है कि अगर चीन ने Corona Virus को लेकर झूठ बोलना बंद नहीं किया तो चीन को इसके परिणाम भुगतने पड़ेंगे। हाँ, पढ़ाओ पढ़ाओ, हाँ चलो पढ़ाओ। हाँ हम्म। Corona Virus संक्रमितों की संख्या में लगातार इजाफा हो रहा है, मौत का आंकड़ा भी लगातार बढ़ता जा रहा है। लेकिन इसमें, इस कोरोना पॉजिटिव में अगर हम एक पॉजिटिव चीज ढूंढें तो वो है कि कोरोना से जो लोग बीमार हुए हैं, जो मरीज हैं, उनमें लगातार जो मरीजों की संख्या है एक तरफ इजाफा हो रहा है, लेकिन इससे ठीक होने वाले मरीजों की संख्या में भी लगातार इजाफा हो रहा है। यानी कोरोना से आपकी जान जाएगी ये ज़रूरी नहीं है। अगर आपको कोरोना है तो इस संक्रमण से आप पार भी पा सकते हैं। एक ये रिपोर्ट जो आपके दिलों को सुकून पहुंचा सकती है। चलाना पूरा, हाँ ठीक है। अब बात करते हैं कोरोना के साइड इफेक्ट्स की। साइड इफेक्ट ये है कि कच्चे तेल के दामों में ऐतिहासिक गिरावट आई है और अब सवाल ये उठता है कि इस गिरावट का भारत में रहने वाले लोगों को फायदा होगा या नुकसान होगा, क्योंकि इस गिरावट से जो कच्चे तेल के दामों में जो कमी आई है इससे अमेरिका तो जूझ रहा है। और अमेरिका में इस वक्त अगर आप तेल की कीमत की बात करें तो जो पानी, बोतल बंद पानी होता है, उससे कम कीमत पर कच्चा तेल पहुंच चुका है। हम्म, ठीक। तो BIG SHO को अब यहीं पर विराम देने का समय आ गया है, लेकिन आप कहीं मत जाइए, बने रहिए हमारे साथ, क्योंकि Khabrain Abhi Tak पर खबरों का सिलसिला कभी थमता नहीं है।